जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि डार्क गिल्ड का एग्जीक्यूटिव अपने आदमियों को लेकर मंकी के पास पहुंच जाता है और वो उसे पकाने लगता है। वहीं दूसरी तरफ हम नियली को देखते हैं जो लाइब्रेरी के अंदर अलग अलग बुक्स देख रहा था और उनके अंदर से नॉलेज गेन कर रहा था। ये कुछ बुक्स पिछले जन्म के अंदर नियली के पढ़ने से पहले बीस द्वारा तबाह कर दी गई थी, जिस वजह से नियली इनको नहीं पढ़ पाया था। लेकिन अब उसके पास सभी बुक्स का एक्सेस है, जिस वजह से वो बहुत सारी बुक्स पढ़ रहा है और उनसे नॉलेज ले रहा है। इन बुक्स में अलग अलग एम्पायर्स के बारे में लिखा था और उनकी मार्शल टेक्निक्स के बारे में लिखा था और उसमें नियली को कई सारी चीजें सीखने को मिलती है। अब वो पूरी रात बुक्स पढ़ता है और सुबह होने पर जब उसके दोस्त वहाँ आते हैं तो नियली उन्हें कुछ चीजें देता है। उसके दोस्त चीज को उठाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो चीज बहुत भारी थी, जिस वजह से वो उठा नहीं पा रहे थे। असल में ये चीज एक पत्थर है जो नियली ने उनको दिए हैं। नियली इन सभी पत्थरों को उनसे अपने पैर में बांधने को कहता है और बताता है कि अब अब तुम्हें वेट को अपने पैरों में बांधकर ट्रेनिंग करनी होगी, जिस पर सब लोग डरने लगते हैं क्योंकि उनसे ये पत्थर उठाया भी नहीं जा रहा था और नियली उनसे इन पत्थरों के साथ ट्रेनिंग करने को कह रहा है। बच्चों के डर को देखकर फिर नियली उन्हें समझाता है और उन्हें टेक्निक के बारे में सिखाता है। ये टेक्निक उसने कल रात ही पढ़ी थी और अब उस टेक्निक को सीखने के बाद सभी बच्चे वेट को आसानी से उठाने में कामयाब हो जाते हैं। अब फिर थोड़ी देर बाद लाइब्रेरी के अंदर शियाओ जिंगर आती है और वो नियली के पास बैठकर उससे कुछ बुक्स के अंदर का समझाने लगती है। वहीं दूसरी तरफ हम डूजे और लियो पाओ को देखते हैं, जिन्हें उनके टीचर ट्रेनिंग करा रहे थे। टीचर बहुत एरोगेंट थे और उनसे हार्ड ट्रेनिंग करा रहे थे, लेकिन सभी बच्चे कैसे ना कैसे करके ट्रेनिंग पूरी कर ही देते हैं। लेकिन फिर भी टीचर बच्चों का मजाक उड़ाने लगता है, जिस पर अब लियो पाओ वगैरह अपने अपने वेट्स उतार कर टीचर पर फेंक देते हैं, जिससे टीचर समझ जाता है कि इन्होंने इतनी हार्ड ट्रेनिंग वेट्स के साथ की है और ये बहुत मेहनती बच्चे हैं और इसे अब टीचर का ही मजाक बनकर रह जाता है। वहीं दूसरी तरफ नियली शियाओ जिंगर को समझाने लगता है, लेकिन शियाओ जिंगर का ध्यान पढ़ाई से ज्यादा नियली के ऊपर था। असल में पढ़ाई के बहाने नियली के साथ बातें करने आई होती है। अब वो बातें करने लगती है और वो नियली से शियाओ यी की हालत के बारे में डिस्कस करती है। शियाओ यी को पॉइजनस बीस ने काट लिया था, जिस वजह से वो काफी बीमार था। वो नियली के इस पॉइजन का एंटीडोट मांगती है, लेकिन नियली उसे समझाता है कि शियाओ यी डार्क गिल्ड और सीक्रेट फैमिली के साथ मिला हुआ है और वो फ्यूचर में हमें ही दिक्कत देगा, जिस पर शियाओ जिंगर समझ जाती है और फिर अब वो नियली से एंटीडोट भी नहीं मांगती। अब उनकी बात खत्म होने लगती है, जिस वजह से शियाओ जिंगर तुरंत वहां रखी एक बुक को उठाकर कह देती है कि मुझे ये बुक सीखनी है, जिस पर नियली उसे समझाता है कि इस बुक में कपल्स के लिए कल्टीवेशन लिखी हुई है, लेकिन शियाओ जिंगर इसी कल्टीवेशन को सीखना चाहती थी, जिस पर नियली उसे सिखाने को तैयार हो जाता है। वहीं हम डार्क गिल्ड के एग्जीक्यूटिव को देखते हैं, जिसने बड़ी कोशिश करने के बाद मंकी को मार दिया था और उसे वो इंग्रेडिएंट प्राप्त कर लिया था। वो एल्केमी एसोसिएशन को चाहिए था। इस काम में एग्जीक्यूटिव के दो आदमी भी मारे गए थे, लेकिन एग्जीक्यूटिव को इस बात का दुख था, लेकिन उसे 50 मिलियन पाने की खुशी भी थी। वहीं दूसरी तरफ हम एक आदमी को देखते हैं जो सेम इंग्रेडिएंट्स को ढूंढ कर ले आया था और उसने इंग्रेडिएंट अब डायरेक्टर यांग को दिया है। डायरेक्टर यांग इस आदमी को 50 मिलियन का इनाम देती है और फिर इस इंग्रेडिएंट्स के मिलने से बहुत खुश हो जाती है। इस आदमी का नाम ये जियो है और यह आदमी और कोई नहीं बल्कि ये जियोन का ही बड़ा भाई है।
ये आदमी डायरेक्टर यांग को पसंद करता है, लेकिन डायरेक्टर यांग इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं रखते। वहीं अब नियरली डायरेक्टर यांग के पास आता है और डायरेक्टर यांग उसको ये इंग्रेडिएंट देखकर उसके लिए पिल बनाने को कहती है, जिस पर नियरली अब काम शुरू करने के लिए राजी हो जाता है। डार्क गिल्ड का एग्जीक्यूटिव फिर तुरंत इस इंग्रेडिएंट को जो उसने मंकी को मारकर हासिल किया होता है, वो टीचर के हाथ एल्केमी एसोसिएशन में भिजवाता है। लेकिन वहाँ टीचर को पता चलता है कि इनको पहले ये इंग्रेडिएंट मिल गया है और ये सुनकर टीचर गुस्सा करती हुए वापस आ जाती है और एग्जीक्यूटिव को जब ये बात बताती है तो एग्जीक्यूटिव भी बहुत गुस्से में आ जाता है, क्योंकि उसके हाथ से पचास मिलियन तो गए ही हैं और साथ ही साथ उसे अपने दो आदमियों को भी खो दिया था। वहीं रात को अब नियरली अपनी पिल बना देता है और बनी हुई पिल को डायरेक्टर यांग को लाकर देता है। इस पिल को देखकर डायरेक्टर यांग बहुत खुश होती है क्योंकि पिल बहुत ज्यादा पावरफुल होती है। इस पिल से डायरेक्टर यांग आसानी से अपनी रैंक बढ़ा सकती थी। अब वो बात कर रही होती है कि तभी उन्हें डार्क गिल्ड के हमले के बारे में पता चलता है। डार्क गिल्ड ने यहाँ कुछ एल्केमिस्ट पर अटैक किया है और वो रिफाइंड सोल पिल को चुराना चाहते हैं। अब वो दोनों इस बारे में डिस्कस करते हैं और फिर रात को हम डायरेक्टर यांग को देखते हैं जो कल्टीवेट करने के बाद नहा रही थी, लेकिन तभी वहाँ डार्क गिल्ड के आदमी आ जाते हैं। ये जो इस बार डार्क गिल्ड का आदमी आया है ये बहुत शक्तिशाली इंसान है और जब डायरेक्टर यांग और इसकी फाइट होने लगती है तभी डायरेक्टर यांग को डायरेक्टर यांग को अपने चाकू से एक जख्म भी दे देता है, लेकिन डायरेक्टर यांग भी गोल्ड लेवल पर थी, वो अपने एक ही वार से इस आदमी को दूर फेंक देती है, जिससे ये आदमी तुरंत वहाँ से भाग जाता है। इस आदमी ने अपनी तलवार में जहर मिला रखा था, जिस वजह से डायरेक्टर यांग अब बेहोश हो जाती है और उनका इलाज चलाया जाता है। वहीं अब ये बात नियली को पता चलती है और वो तुरंत डायरेक्टर यांग को देखने जाने लगता है, लेकिन तभी वहाँ हुएन आ जाती है जो नियली से मिलना चाहती है। नियली को वो इस बार जाने नहीं देती, लेकिन नियली उसे समझाता है कि मैं तुम्हें पसंद नहीं करता और फिर वहाँ से चला जाता है। हुएन फिर भी नहीं मानती और वो नियली के पीछे पीछे जाने लगती है, लेकिन डूजे और लियोपाओ उसे रोकते हैं, लेकिन हुएन उन पर भी अपने चांद वाली पावर का यूज करती है, जिससे पहले तो वो अफेक्ट होने लगते हैं, लेकिन डूजे इस पावर को तोड़ देता है और वो इल्यूजन से छूट जाता है। वहीं नियली डायरेक्टर यांग से मिलने जाता है। वो डायरेक्टर यांग की बिगड़ती हालत को देखता है और डार्क गिल्ड के बारे में बात करता है और अब उन्हें समझ आ चुका होता है कि अब उनको डार्क गिल्ड जैसी बड़ी चुनौती से सामना करना है। वहीं अब डार्क गिल्ड का एग्जीक्यूटिव भी होता है, जिसके आदमी उसे सलाह दे रहे होते हैं कि अभी डायरेक्टर यांग घायल है और अभी हम वो रेसिपी चुरा सकते हैं। और अब एग्जीक्यूटिव ऐसे ही करते हैं और रेसिपी चुरा लेते हैं। अब तभी फिर एग्जीक्यूटिव का मालिक आ जाता है, इसका नाम गुईशा है और यही इसको ऑर्डर देता है। एग्जीक्यूटिव गुईशा को रेसिपी दे देता है और ये देखकर गुईशा फिर से अपने तीन ताकतवर आदमी देता है और कहता है कि तुम इनकी हेल्प ले सकते हो। अब गुईशा इस रेसिपी को लॉर्ड डीमन को देने चला जाता है। लॉर्ड डीमन इन सभी का बॉस है। वहीं हम नियली को देखते हैं जो डायरेक्टर यांग की केयर कर रहा था और अब दोनों बातें करते हैं, जिसमें हमें पता चलता है कि असल में जो एग्जीक्यूटिव कल रेसिपी लेकर गया था वो नियली ने ही वहाँ रखी थी और नियली चाहता था कि वो इस रेसिपी को ले जाए क्योंकि रेसिपी गलत रेसिपी है।
है वो
इस रेसिपी का यूज करके वो पिल तो बना लेंगे और पिल बनाने के बाद कुछ समय तक एनर्जी भी मिल जाएगी, लेकिन इस पिल से उनकी इनर पावर अपने आप फट जाएगी। नियली की प्लानिंग सुनकर डायरेक्टर यांग को बहुत हंसी आती है। वहीं अब ये जियो का बड़ा भाई जिसका नाम ये जियो है वो यहाँ पर आता है और वो डायरेक्टर यांग के लिए स्पेशल पिल्स और सिटी लॉर्ड की तरफ से दो सौ पहरेदार यहाँ लाया था ताकि यहाँ की प्रोडक्शन बढ़ाई जा सके।
अब फिर वो येजियो वापस जाने लगता है, लेकिन तभी उसे नियरली दिखता है और वो तुरंत नियरली पर अटैक कर देता है। नियरली भी उसके अटैक को झेलता है और उस पर काउंटर अटैक करता है और दोनों में आइकॉनिक लेवल की फाइट होती है। लेकिन तभी बीच में ये जियो रुक जाता है और यहाँ से अब हमें पता चलता है कि ये जियो नियरली की एबिलिटीज का टेस्ट ले रहा था और वो समझ गया था कि नियरली एक जीनियस है। असल में वो जानता था कि नियरली और ये जियो एक दूसरे को पसंद करते हैं और वो यहाँ समझ जाता है कि नियरली एक अच्छी चॉइस है। अब फिर दोनों हँसी मज़ाक करते हैं और नियरली भी अब डायरेक्टर यांग की पसंद नापसंद उसे बताने का वादा करता है। वहीं हम शियाओ जिंगर को देखते हैं जो अपने पापा के साथ थी और उसकी शियाओ जिंगर से उसकी बढ़ती हुई कल्टीवेशन के बारे में बात करते हैं और अपनी बेटी के लिए खुश हो रहे होते हैं, लेकिन वो शियाओ यी के लिए टेंशन में थे क्योंकि शियाओ यी की हालत खराब होती जा रही थी। वो शियाओ जिंगर से फिर नियरली से मदद मांगने लगते हैं, कहते हैं कि शियाओ उनको भी नियरली के जीनियस होने की खबर मिल रही थी, जिस पर शियाओ जिंगर कह देती है, जिस पर शियाओ जिंगर कह देती है कि वो नियरली से मदद मांग लेगी। वो बात ही कर रहे होते हैं कि तभी उन पर कोई अटैक कर देता है। शियाओ जिंगर के पापा तुरंत उस अटैक को रोकते हैं और फिर उस पर काउंटर अटैक करने लगते हैं, लेकिन वो आदमी वहाँ से भाग चुका था। अब शियाओ जिंगर जो उनके पीछे खड़ी थी वो अपने पापा के सामने जाती है और वहाँ पर वो अब शियाओ की सारी सच्चाई उन्हें बता देती है और शियाओ यी कि शियाओ यी कितना बुरा है। अब ये सुनकर उसके पिता को बहुत गुस्सा आता है और अब शियाओ जिंगर अपने पापा से साफ़ कह देती है कि वो शैन फाई से शादी नहीं करेगी, जिस पर उसके पिता उससे कहकर चले जाते हैं कि वो इस मामले में ज़रूर कुछ करेंगे। वहीं हम ये जियून को देखते हैं जो अपने घर में बंद थी। उसके पापा ने उसे डांटा था और उस, और उसे घर में बंद कर दिया था, जिस वजह से वो घर से बाहर नहीं निकल पा रही थी। वहीं ये जियून जब बैठती है तभी वहाँ उसके पास नियली का एक लेटर आता है और उस लेटर को पढ़ते ही वो बहुत ज़्यादा शौक हो जाती है। वहीं शियाओ जिंगर जो नियली से मिलने जा रही थी, वहाँ रास्ते में तभी शैनफाई उसे घेर लेता है और उसे किडनैप करने लगता है। हालाँकि शियाओ जिंगर स्ट्रॉन्ग थी, जिस वजह से वो उसके आदमियों को मार तो देती है, लेकिन जब शैनफाई खुद लड़ने आता है तो शियाओ जिंगर हार जाती है। अब वो उसे उठाकर ले जाने लगते हैं, लेकिन तभी यहाँ ये जियून आ जाती है और वो शैनफाई को रोकती है। अब अगर शैनफाई सिटी लॉर्ड की बेटी से पंगा लेता तो सीक्रेट फैमिली की बुरी इन्वेस्टिगेशन हो जाती, जिस वजह से शैनफाई दांत पीसता हुआ वहाँ से चला जाता है। अब फिर शियाओ जिंगर ये जियून को धन्यवाद बोलती है, जिस पर शियाओ जिंगर इस बार उससे रूडली बात भी नहीं करती और दोनों सहेलियों की तरह बात करती हैं। अब तभी वहाँ नियली आता है और नियली को देखकर ये जियून पूछती है कि क्या वो सच में सच है जो तुमने लेटर में लिखा है और तुम्हें क्या सच में कुछ क्लूज मिल गए हैं, जिस पर नियली कहता है कि हमें वहाँ चलना चाहिए, जिस पर अब वो शियाओ जिंगर को भी अपने साथ ले जाते हैं। हमारी तरह शियाओ जिंगर को भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर नियली कहाँ लेकर जा रहा है, लेकिन वो सब एक पुराने टूटे हुए घर में जाते हैं। ये घर सिटी लॉर्ड का था और यहाँ ये जियून अपने बचपन में रहा करती थी। या असल में ये जियून की मॉम मर गई थी और नियली इसकी मॉम के रिलेटेड ही यहाँ आया था। ये जियून अब अपनी मॉम को याद करने लगती है और उनकी आँखों में आंसू आ जाते हैं। वहाँ अब घर के अंदर घुसकर नियरली एक सीक्रेट रूम को खोलता है और उस रूम के अंदर एक बहुत बड़ा अंडरग्राउंड जगह बना हुआ था। इस जगह के बारे में ये जियून को भी नहीं पता था। ये अंडरग्राउंड जगह स्नो विंड फैमिली की सोल ट्रेनिंग एरिया है और वहाँ कई सारी ब्लू फ्लेम्स चल रही थी, जिसे देखकर ये जियून जब जिनके बारे में पूछती है, जब इनके बारे में पूछती है तो ये नियरली बताता है कि ये सोल लैम्प्स हैं। नियरली फिर उन्हें आगे बताता है कि ये उन लोगों की सोल्स हैं जो पूरी तरह से मरे नहीं होते, वो लोग ब्लू फ्लेम में आ जाते हैं और फिर हम उन्हें रिवाइव भी कर सकते हैं। यानी ये जियून की मॉम अब फिर से जिंदा हो सकती थी और ये देखकर ये जियून को बहुत शौक लगता है। अब नियरली फिर इस जगह पर अपने खून की बूंद डालता है और खून की बूंद डालते ही वहाँ एक जादुई पोर्टल खुल जाता है और उस पोर्टल को पार करते हुए आगे बढ़ने लगते हैं। वहीं हम डार्क गिल्ड के उन तीन आदमियों को देखते हैं जो ये जियून का पीछा करते यहाँ तक आए थे और उनका ये जियून से क्या काम है ये हमें आगे पता चलेगा। अब नियरली और बाकी सब स्पिरिचुअल वर्ल्ड में पहुंच चुके थे और ये जगह स्नो विंड फैमिली की है। स्नो विंड फैमिली ने यहाँ तीन इल्यूजन डीमन बना रखे थे जो सिर्फ दिखावे के थे लेकिन थे बहुत खतरनाक। वहाँ पर हर जगह जादुई चीजें थी और नियरली उन सभी को पार करता हुआ आगे बढ़ता है और ये जियून उसे जब ये पूछती है कि तुम्हें इन सब के बारे में कैसे पता चला तो नियरली इस सब के बारे में सच बता देता है कि वो बहुत समय पहले ये जियून के साथ यहाँ आ चुका था। अब ये सुनकर शियाओ जिंगर तो सोच में पड़ जाती है, लेकिन ये जियून कहती है कि नियरली ऐसी ही बातें बनाता है और ये मेरे साथ कभी यहाँ पर नहीं आया है। असल में नियरली पिछले जन्म में यहाँ आया था। अब फिर आगे बढ़ने पर वो उन्हें ये जियून की मॉम की बॉडी मिलती है जो एक स्नो में सील पैक कर रखी थी और नियरली उन्हें बताता है कि ये सिटी लॉर्ड ने पैक की थी ताकि बॉडी सड़ ना जाए। ये जियून अपनी मॉम को देखकर बहुत रोती है, लेकिन जैसे ही वो उनको टच करती है वैसे ही वहां पर एक बहुत तेज रोशनी जनरेट होती है और फिर हम डार्क गिल्ड को देखते हैं। डार्क गिल्ड के लोग उस पोर्टल तक भी पहुंच गए हैं और वो इतने होशियार होते हैं कि उन्हें पता था कि ये पोर्टल खून की बूंद से खुलेगा और वो पोर्टल को खोलकर उसके खोलकर उसके पार चले जाते हैं और फिर इस तरह ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।